Castrol power one ten W thirty या motul इक्यावन सौ टेन डब्ल्यू थर्टी, इन दोनों में से कौन बेहतर है? जी हाँ, ऐसा ही सवाल एक भाई साहब ने किया है कमेंट में। वो पूछते हैं कि Castrol का जो पावर वन है टेन डब्ल्यू थर्टी वाला ग्रेड वो बेहतर है या motul का जो इक्यावन सौ मॉडल आता है टेन डब्ल्यू थर्टी वाला ग्रेड वो बेहतर है। तो इन दोनों में से कौन बेहतर है, इसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। पहले क्या था कि हम Castrol का जो इंजन ऑयल है वो यूज़ नहीं कर रहे थे, तो डिफरेंट हम बता नहीं पाए थे। लेकिन इस बार क्या है कि ये जो पावर वन जो है Castrol का power one ten W thirty वाला ग्रेड, वो करंटली अभी हम यूज़ कर रहे हैं अपना जो होंडा शाइन एस पी है वन टू फाइव मतलब के बी एस फोर मॉडल, उसमें हम यूज़ कर रहे हैं। तो अभी जो है बेहतर तरीके से हम बता पाएंगे आपको कि दोनों में से कौन सा बेहतर है। तो फटाफट से हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो अब ज़्यादा देर ना करते हुए हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो देखो, Castrol power one ten W thirty grade और motul इक्यावन सौ टेन डब्ल्यू थर्टी ग्रेड, अगर इन दोनों में से बेहतर कौन है इसका बात करें तो जवाब सीधा सीधा जो है motul की तरफ जाता है कि आपको जो motul है वो Castrol का पावर वन से जो है बेहतर परफॉर्मेंस आपको निकाल के दे देगा। हर एक कंडीशन में जो है आपको motul बेहतर परफॉर्म करता हुआ दिखेगा, चाहे वो ऑफ रोडिंग हो या स्मूथ रोड हो, कहीं पे भी आप मतलब किसी भी कंडीशन में आप गाड़ी को चलाओ वो आपको जो है Castrol power one से बेहतर आपको परफॉर्म करता हुआ दिख जाएगा motul का जो इक्यावन सौ वाला मॉडल है। तो अभी हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि हमने ऐसा क्यों बोला कि मतलब Castrol का जो power one ten W thirty grade है और motul का जो इक्यावन सौ टेन डब्ल्यू थर्टी ग्रेड है, इन दोनों में से बेहतर जो motul का इक्यावन सौ है वो बेहतर है, ऐसा हमने क्यों बोला। तो देखो, रिसेंटली अभी हमने अपना जो होंडा शाइन एस पी है बी एस फोर मॉडल, उसमें यही वाला ऑयल डाला है Castrol का power one ten W thirty grade, सिर्फ ये चेक करने के लिए कि ये मतलब कि कैसा परफॉर्म करता है, कैसा मतलब इसका जो परफॉर्मेंस है वो हमको किस तरह का देखने को मिलता है। तो इसीलिए हमने ये वाला ऑयल जो है सिर्फ चेक करने के लिए अपने होंडा शाइन में डाला था बी एस फोर मॉडल वाला में। तो अभी जो है वो हम उसको चला चुके हैं उस गाड़ी को, और जो है अभी मतलब इतना आइडिया हमको लग चुका है कि अच्छे से हम आपको समझा दे सकते हैं कि मतलब ये वाला ऑयल आपको क्यों नहीं यूज़ करना चाहिए, अगर यूज़ भी करना चाहिए तो वो किन लोगों को यूज़ करना चाहिए और किस गाड़ी में यूज़ करना चाहिए, वो अभी इस वीडियो में आपको आगे पता चलेगा।
अब देखो, Castrol बोलता है कि ये जो power one ten W thirty grade है, ये एक सेमी सिंथेटिक ऑयल है। इसके डब्बे पे भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है सिंथेटिक टेक्नोलॉजी, लेकिन हमको ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि ये सेमी सिंथेटिक ऑयल है। ये एक मिनरल ऑयल ही है, सिर्फ डब्बे पे लिख दिया है इन्होंने सिंथेटिक टेक्नोलॉजी, लेकिन ये बिल्कुल भी सिंथेटिक टेक्नोलॉजी पे काम नहीं करता। सेमी सिंथेटिक के तरह जो परफॉर्मेंस बिल्कुल भी नहीं देता है। हम इसलिए ऐसा बोल रहे हैं। अभी रिसेंटली जो है हमने अपना जो होंडा शाइन एसपी है बी एस फोर मॉडल, उसमें ये वाला ऑयल डाला है सिर्फ चेक करने के लिए कि ये कैसा परफॉर्म करता है। अभी परसों रात में एक राइड लिया, मतलब 10-12 किलोमीटर का अपना होंडा शाइन एसपी पे, जिसमें हमने ये वाला ऑयल को डाला है। तो हमको कुछ फील हुआ, हमको फील हुआ कि गाड़ी मतलब दस पंद्रह, दस से बारह किलोमीटर चलने के बाद इंजन से जो है एक स्मेल आ रहा था। वो अक्सर जो है मिनरल ऑयल जिस भी गाड़ी में यूज़ किया जाता है उससे आता है, मतलब जलने का स्मेल आता है। जब भी गाड़ी गर्म होता है, इंजन गर्म होता है, तो वैसा स्मेल जो है आपको महसूस होगा कि इंजन से स्मेल आ रहा है, जो कि सेमी सिंथेटिक से बिल्कुल भी नहीं आता। मैंने इस गाड़ी में भी जो है सेमी सिंथेटिक का यूज़ किया है, मतलब motul का जो इक्यावन सौ है वो यूज़ करता हूँ। तो इस तरह का जो है प्रॉब्लम, ऐसा किसी भी तरह का जो स्मेल है इस गाड़ी में हमको देखने को नहीं मिलता है। तो इसीलिए हम बोल रहे हैं कि मतलब पावर वन जो है वो इक्यावन सौ के मुकाबले वो अच्छा नहीं है, आप बिल्कुल भी यूज़ मत करिए। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि मतलब ये जो पावर वन है उसको आप यूज़ नहीं कर सकते हैं, उसको आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कौन लोग यूज़ कर सकते हैं और किस गाड़ी में यूज़ कर सकते हैं वो भी हम अभी इस वीडियो में बात कर लेते हैं। तो अभी इसके बारे में थोड़ा सा हम बात करते हैं। तो अभी हम बात करते हैं कि Castrol का जो power one ten W thirty grade है वो किन लोगों को यूज़ करना चाहिए और किस गाड़ी में यूज़ करना चाहिए। तो देखिए, अगर आपके गाड़ी का इंजन ऑयल का जो ड्रेन इंटरवल है वो 2000 किलोमीटर या 3000 किलोमीटर है, कहने का मतलब है 2 से 3000 किलोमीटर के बीच का है इंजन ऑयल का ड्रेन इंटरवल, तो उस गाड़ी में आप बिल्कुल ये वाला जो ऑयल है Castrol का power one ten W thirty grade, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। या तो फिर आप एक ऐसे राइडर हैं जो गाड़ी को मतलब ज़्यादा ओवर स्पीडिंग नहीं करते हैं, गाड़ी को हाई रेव नहीं करते हैं, मैक्सिमम टाइम आप जो है गाड़ी को 40 से 50 के स्पीड पे मतलब मेंटेन करके चलते हैं, तो इस कंडीशन में जो है आप Castrol का जो पावर वन है उसको बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं, कोई इशू देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आपके गाड़ी का इंजन ऑयल का जो ड्रेन इंटरवल है वो ज़्यादा लंबे टाइम का है, मतलब कि 4000 किलोमीटर, 5000 किलोमीटर या तो फिर 6000 किलोमीटर, या तो फिर आप एक ऐसे राइडर हैं जो गाड़ी को नॉर्मल स्पीड पे नहीं चलाते हैं, मैक्सिमम टाइम जो है आपका 70 से ऊपर ही आप स्पीड चलाते हैं, या तो फिर आप गाड़ी को जो है ओवर स्पीडिंग करते हैं, रफ रोड पे चलाते हैं, या तो फिर आप गाड़ी को मतलब हाई रेव करते हैं तो इस कंडीशन में जो है आपको motul का जो इक्यावन सौ है टेन डब्ल्यू थर्टी ग्रेड, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मेरे गाड़ी का जो ड्रेन इंटरवल है वो पाँच हज़ार किलोमीटर का है और मेरा जो गाड़ी है वो मिक्स कंडीशन में चलता है, कभी स्लो भी चलता है, कभी फास्ट भी चलता है, कभी मतलब कि रफ रोड में भी जाता है। मैं तो क्या करता हूँ कि खेतों में भी लेके इसको दौड़ता हूँ। तो हमेशा जो है इस गाड़ी में motul का जो है इक्यावन सौ मॉडल है उसी को यूज़ करता हूँ। बाकी जो है सबका अपना अपना अलग अलग चॉइस है, आप अपने तरीके से देख सकते हैं कि आपको जो है कौन सा ऑयल बेहतर लगता है, तो आप अपने हिसाब से देख के आप चूज़ कर सकते हैं कि आपको कौन सा इंजन ऑयल यूज़ करना है अपने गाड़ी में। हम तो भैया सबको यही बोलेंगे कि आप अगर चाहते हैं कि आपके गाड़ी का इंजन है उसका लाइफ बढ़े, आपका गाड़ी अच्छा परफॉर्म करे, हमेशा ही बेहतर परफॉर्मेंस दे आपका गाड़ी, तो हम यही सजेस्ट करेंगे कि आप जो है जब भी सर्विस करवाएं तो किसी ऐसे ब्रांड का इंजन ऑयल यूज़ करें जो अच्छा है, और इंजन ऑयल का क्वालिटी भी आप देख लें और ग्रेड भी देख लें और उसको भी चेक कर लें, मिनरल है या सेमी सिंथेटिक है या सिंथेटिक है। सिंथेटिक डालने का ज़रूरत नहीं है सौ एक सौ पच्चीस सीसी में, ये मतलब कि सेमी सिंथेटिक से काम चल जाता है। कहने का मतलब ये है कि इंजन ऑयल जो है अच्छा अपने गाड़ी में यूज़ करें। बाकी कौन सा कंपनी का आपको यूज़ करना है आप वो अपने हिसाब से देख लेना। मैं अपनी बात करूं तो हम हमेशा ही जो है motul का यूज़ करते हैं अपने दोनों गाड़ियों में, इस गाड़ी में भी और आर वन फाइव में भी, क्योंकि हमको जो है ये वाला ऑयल जो है बेहतर लगता है, अच्छा पिकअप, अच्छा परफॉर्मेंस और अच्छा एवरेज देखने को मिल जाता है। बाकी सबका अपना अपना चॉइस है, आप अपने हिसाब से देख लीजिए। तो फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक न्यू फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अपना ख्याल रखें और सेफली राइड करें।